Hello everyone, once again welcome back to my channel. तो सैकुलेंट्स के बारे में क्या विचार है फ्रेंड्स? सैकुलेंट्स एक ऐसा प्लांट है फ्रेंड्स जिसे देख के या जिसके नाम सुनते ही मन में बहुत ही ज़्यादा उमंग शुरू हो जाती है, मतलब एक तरीके से खुशी आती है। क्यों? क्योंकि सैकुलेंट्स फ्रेंड्स इतनी खूबसूरत से प्लांट होते हैं नेचर के, क्योंकि इनमें फ्लावर तो होते ही हैं और इनके जो सुंदर सुंदर से लीव्स और कलर होते हैं वो देखने में हर किसी को बहुत ही ज़्यादा अपनी तरफ खींचता है। और पूरे ऑल वर्ल्ड में सैकुलेंट्स का बहुत ज़्यादा डिमांड है, क्योंकि इनकी बहुत सारी वैरायटी हमारे चारों तरफ मिलता है और बहुत ही इजी टू ग्रोइंग प्लांट है। तो आज की वीडियो में शेयर करूंगी फ्रेंड्स कि समर में सैकुलेंट्स की केयर हम कैसे कर सकते हैं और अगर आपने हैंगिंग बास्केट में इस प्लांट को लगाया है तो हम कैसे कंडीशन में इस प्लांट को रख सकते हैं। और अगर आपकी प्लांट की सारी पत्तियां पीली पड़ चुकी है, प्लांट ख़त्म होने की कंडीशन में, तो उस प्लांट को हम कैसे बचा सकते हैं, उसके भी टिप्स मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी। तो वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहिए। जो फ्रेंड्स मेरे चैनल पे न्यू हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले समर केयर आपके साथ शेयर करती हूँ फ्रेंड। इसके लिए सबसे पहला टिप्स जो है, आपके प्लांट को ऐसी जगह प्लेस करना है इस समर में और मानसून में, जैसे मॉर्निंग की सेवन ओ क्लॉक से आपके पास नाइन ओ क्लॉक या टेन ओ क्लॉक तक की धूप आनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। मेरा जो ये हैंगिंग बास्केट है फ्रेंड्स, ये ओनली सेवन ओ क्लॉक से नाइन ओ क्लॉक तक की इनकी मॉर्निंग की धूप मिलती है, उसके बाद बिल्कुल भी इसमें धूप नहीं आती है। समर में सैकुलेंट्स को धूप कम पसंद होती है फ्रेंड्स, तो अगर आपके पास कोई प्लांट है तो ऐसी जगह प्लेस करके रखिए जैसे इसे मॉर्निंग की धूप मिले या इवनिंग की हल्की सी धूप मिले। ज़्यादा ब्राइट लाइट में इस प्लांट को बिल्कुल भी मत रखिए और ओपन साइड बिल्कुल भी मत रखिए, जैसे कवर एरिया हो उसके नीचे आप इस प्लांट को प्लेस कर सकते हैं, तो आपका प्लांट पूरे समर भर सेफ रहेगा। समर के लिए सेकंड टिप्स है फ्रेंड्स वाटरिंग की। सैकुलेंट्स में वाटरिंग कैसी करनी चाहिए फ्रेंड्स? सैकुलेंट्स जो होते हैं आपको पता है कि सैकुलेंट्स में पानी की बहुत ज़्यादा कम ज़रूरत पड़ती है, लेकिन समर में हमें अपने वहाँ के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग हमें प्लांट में वाटरिंग करनी चाहिए। अगर आप गर्म प्लेस में रहते हैं फ्रेंड्स तो आपको दिन में एक बार वाटरिंग करनी पड़ेगी। अगर आप हिल स्टेशन के साइड में या हिल स्टेशन में रहते हैं तो आप एक दिन छोड़ के दूसरे दिन आप वाटरिंग कर सकते हैं और आपके सॉइल के अकॉर्डिंग देख के भी आप वाटरिंग कर सकते हैं। अगर ऊपर की सॉइल एकदम सी ड्राई हो गई है दो तीन इंच तक तो आप वाटरिंग कर सकते हैं। जैसे मैं देहरादून साइड रहती हूँ और एकदम नियर माउंटेन है हमारे घर के आसपास, तो हमारे यहाँ जो सेकुलेंट्स है बहुत ही अच्छी तरीके से सर्वाइव करता है और मैं एक दिन छोड़ के इनमें वाटरिंग करती हूँ। वाटरिंग के लिए और एक टिप्स है फ्रेंड्स, ओवर वाटरिंग अगर आप करेंगे सेकुलेंट्स में, क्योंकि सेकुलेंट्स की लीव्स में और स्टेम में पानी स्टोर रहता है, तो अगर एक दिन दो दिन आप वाटरिंग नहीं करेंगे तो भी आपकी सेकुलेंट्स आराम से सर्वाइव कर लेगा दो तीन दिन विदाउट पानी। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा पानी यूज़ करेंगे तो आपके सेकुलेंट्स से, इनके सेकुलेंट्स के जो लीव्स होते हैं और स्टेम होती है उनमें पानी स्टोर रहता है, तो ओवर वाटरिंग करने से ये नीचे से गलना भी शुरू हो जाता है, तो बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है। तो ओवर वाटरिंग से सेकुलेंट्स ख़राब होते हैं, कम पानी देने से सेकुलेंट्स कभी ख़राब नहीं होते। टिप्स नंबर थ्री है फ्रेंड्स, सेकुलेंट्स को अपना जगह या प्लेस चेंज करना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि सेकुलेंट्स जिस प्लेस पे आपने उसे प्लेस करके रखा वहाँ का टेम्परेचर ये मेंटेन करके रखता है। आप बार बार सेकुलेंट्स को इधर से उधर करेंगे, कभी इंडोर कभी आउटडोर, कभी सनलाइट में रख दिया, कभी ब्राइट लाइट में रख दिया, उससे सेकुलेंट्स बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर में के अटैक में आ जाता है और सेकुलेंट्स ख़राब हो जाते हैं। तो सेकुलेंट्स को एक ही जगह आप प्लेस कीजिए, जैसे जहाँ पर भी रख रहे तो वही रखिए, बार बार उसकी जगह को चेंज मत कीजिए, उससे सेकुलेंट्स भी बहुत जल्दी समर में ख़राब हो जाते हैं। टिप्स नंबर फोर बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। अगर आपकी प्लांट की नीचे की पत्तियाँ सारी सूख के नीचे झड़ रही है, प्लांट ग्रोथ में नहीं है, मतलब प्लांट ऐसा है कि बस अभी ख़त्म होने वाला है, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, उस कंडीशन में एक ही सोल्यूशन है फ्रेंड्स, आप अपनी प्लांट की कटिंग कर दीजिए। कटिंग करके उसे दूसरी और कहीं छोटे से पॉट में या कहीं पर भी उसे रिपॉट कर दीजिए। तो कटिंग जो करनी है फ्रेंड्स, अगर बहुत सारी आपकी ब्रांचेस है तो सारी ब्रांचों की छोटी छोटी सी कटिंग लीजिए और जो सॉइल तैयार करनी है एकदम वेल ड्रेन सॉइल करनी है, तो उसके लिए आप 50 परसेंट कोकोपीट ले सक ले सकते हैं और 30 परसेंट आप उसमें सैंड का यूज़ कर सकते हैं और 20 percent only normal garden soil ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर कोकोपीट आपके पास नहीं है तो सैंड होगा या राइस को होगा, तो 50 परसेंट और 50 परसेंट मिक्स करके आप इनके लिए सॉइल तैयार करके, और जब कटिंग आप लगाएंगे फ्रेंड्स तो पानी का यूज़ बिल्कुल भी मत कीजिए। कम से कम तीन या चार दिन तक उस कटिंग में पानी का बिल्कुल भी टच मत कीजिए। उसके बाद आप उसे कटिंग में पानी दे सकते हैं। और कटिंग को लगा के डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है, ऐसी ब्राइट लाइट में रख सकते हैं जहां इसे सूरज की रोशनी जैसे मॉर्निंग की मिल सके या डायरेक्ट सनलाइट ना मिले, ओनली ब्राइट लाइट में वन वीक तक रखिए। और इसे जो आप कटिंग लगाएंगे बस पानी का बहुत अच्छी तरीके से ध्यान रखना फ्रेंड्स। सेकुलेंट्स की कोई भी कटिंग हम लगा के जब न्यू प्लांट तैयार करते हैं उस टाइम उसमें पानी देते नहीं है। पानी देने से क्या होता है, जो कटिंग हम लगाते हैं उसके नीचे जो वो लिक्विड सी होती है वो पानी होती है फ्रेंड्स, तो उसमें पानी डालने से फंगस का अटैक हो जाता है और नीचे से फिर वो गलना शुरू हो जाता है। इसीलिए कटिंग में कभी भी पानी स्टार्टिंग में नहीं देनी चाहिए, तीन चार दिन के बाद आप फिर पानी दे सकते हैं। तो इसी तरीके से हम सूखते हुए अपने सेकुलेंट्स को कटिंग से बचा सकते हैं फ्रेंड्स। और ये कुछ मैंने अभी इनको मल्टीप्लाई किया है इनके लीव से, तो बहुत सारे फ्री में मैं तैयार करती हूँ फ्रेंड्स। और इसी तरीके से आप नॉर्मल गार्डन सॉइल में या आप थोड़ा सा सैंड उसमें मिक्स करके या कोकोपीट अगर आपके पास होंगे तो उनकी पत्तियों की कटिंग करके या पत्तियों को डायरेक्ट आप रख के इनकी लीफ से आप ढेरों सारे प्लांट फ्री में तैयार कर सकते हैं। और काफ़ी प्लांट मैंने तैयार किया है इस टाइम। और ये भी है देखिए कुछ मैंने ये सारे मैंने एक एक लीफ से ही सारे ये प्लांट तैयार किया है। हैंगिंग बास्केट में भी सेम कंडीशन होती है फ्रेंड्स, बस उसके लिए हमें वेल ड्रेन सॉइल तैयार करने की ज़रूरत होती है। उसके लिए जो हम सॉइल तैयार करेंगे फिफ्टी परसेंट कोकोपीट लेना है, थर्टी परसेंट हम सैंड का यूज़ करेंगे और twenty percent only garden soil का यूज़ करेंगे। तो अगर आपके पास कोकोपीट नहीं है तो सैंड ज़्यादा यूज़ कीजिए और सैंड नहीं है तो कोकोपीट यूज़ कीजिए। तो हैंगिंग बास्केट के लिए ऐसी सॉइल तैयार कीजिए और खूब सारी कटिंग आप लगा दीजिए। वीडियो कैसे लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइए, ऑल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए नमस्कार, bye, happy gardening, take care friends.